सो गाइस अगर आप लोग अभी देखें तो एक साल करीबन पहले मुझे इस एडसेंस पे अपना अप्रूवल मिला था। आप लोग पब्लिशर आईडी भी चेक कर सकते हैं। और गाइस एक साल के अंदर अंदर इस एडसेंस से मुझे काफी अच्छी खासी अर्निंग होनी स्टार्ट हो गई है। सो अगर आप लोगों को भी जानना है अर्निंग कैसे करते हैं तो पूरा वीडियो देखिएगा। सो गाइस देखा आपने कैसे मात्र एक साल पुराने एडसेंस से मैं इतनी अच्छी खासी अर्निंग कर रहा हूँ। और गाइस ये तो मेरा पहला एडसेंस अकाउंट है, इसके अलावा भी कुछ एडसेंस अकाउंट्स हैं जिससे मैं अच्छी खासी अर्निंग कर लेता हूं। सो अगर आप लोगों को भी adsense approval करना है और इसके साथ एक अच्छी खासी अर्निंग करनी है तो ये वीडियो पूरा देखिएगा। पहले वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे आप लोग adsense approval पा सकते हैं, और अगर इस वीडियो पे मुझे अच्छा रिस्पॉन्स मिला तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोग एडसेंस से पर डे 10 से 15 डॉलर तो आसानी से कमा सकते हैं गाइस। तो चलिए गाइस विदाउट किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस इसके लिए आप लोगों को गूगल पे आना है। सबसे पहले हम देखते हैं कि बेसिक रिक्वायरमेंट क्या होती है एडसेंस की। तो जो सबसे पहली चीज होती है वो एज 18 साल से ऊपर होनी चाहिए, आपकी खुद की एक साइट होनी चाहिए, साइट पे थोड़ी एक्टिविटी होनी चाहिए और इसी के साथ साथ अच्छा खासा कंटेंट होना चाहिए एंड साइट डिजाइन आप लोगों का यूजर फ्रेंडली होना चाहिए, यूआई जिसे हम कहते हैं। और इसी के साथ साथ अदर रिक्वायरमेंट्स होती है जैसे पेजेस वगैरह, प्राइवेसी पॉलिसी के पेजेस, लिंक्स वगैरह सब सही से काम होने चाहिए। बट इसमें गाइस जो सबसे बड़ी चीज होती है वो होती है कंटेंट की, क्योंकि कंटेंट लिखने में हम बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करते हैं। सो अगर आप लोग भी ये प्रॉब्लम फेस करते हैं तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को इससे छुटकारा दिलवाने वाला हूं, क्योंकि आप लोगों को गूगल पे जाके सिंपली सर्च करना है ChatArt. अब जैसे ही आप लोग ChatArt लिख के सिंपली गूगल पे सर्च करेंगे तो देख सकते हैं chat art pro dot com ये वेबसाइट का पूरा नाम है। तो यहाँ पे आप लोगों को विजिट कर लेना है chat art pro dot com. इस वेबसाइट के पूरे नाम पे जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोग इस वेबसाइट पे आ जाएंगे, जहां पे आप लोग SEO, article, article checker, content rewriter, AI, human generator content जैसे बहुत सारे ऑप्शंस को अवेल कर सकते हैं। इसी के साथ साथ देख सकते हैं गाइस कीवर्ड सर्च टूल आप लोगों को मिल जाता है, जनरेट आर्टिकल आउटलाइन मिल जाता है गाइस, एडवांस एसईओ चेकिंग मिल जाती है। जो आप लोग आर्टिकल इस वेबसाइट के थ्रू जनरेट करते हैं उसमें एसईओ उसका क्या है वो भी आप लोग इसी वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं गाइस। और इसी के साथ साथ पेमेंट के बहुत सारे मेथड्स भी मिल जाते हैं। तो आप लोगों को करना क्या है गाइस, यहाँ पे साइन अप का बटन दिखेगा, साइन अप के बटन पे आप लोग क्लिक करेंगे या आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में एक बटन दिख जाएगा या एक लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करके भी आप लोग अपना अकाउंट बना सकते हैं। अब इसके बाद ट्राई फॉर फ्री के बटन पे क्लिक करके मैं क्या करूंगा, यहाँ पे लॉगिन कर लूंगा क्योंकि मैंने पहले ही अपना अकाउंट यहाँ पे बना रखा है। अब यहाँ पे देख सकते हैं guys SEO article, SEO article creation, AI editor, SEO checker जैसे बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो मैं वन बाय वन करके आप लोगों को दिखाने वाला हूं। अब सबसे पहले मैं एक आर्टिकल क्रिएट कर लेता हूं। एसईओ आर्टिकल क्रिएशन के बटन पे क्लिक करके अब गाइस जैसे ही मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे सबसे पहले ये मुझसे पूछ रहा है कि आपके आर्टिकल का टॉपिक क्या होने वाला है। तो चलिए हम ना एक बेसिक सा एक आर्टिकल का टॉपिक देते हैं जो कि होगा best ideas for online marketing for beginners. अब ये जो आर्टिकल का आइडिया है ये थोड़ा बेसिक है, बट इसमें गाइस वही आर्टिकल लिख सकता है जिसके पास थोड़ी नॉलेज वगैरह अच्छी हो। तो मैंने इसे यहाँ पे ये दे दिया टॉपिक। अब इसके बाद ये हमसे पूछ रहा है कि हमारे आर्टिकल की जो टोन है वो कैसी होनी चाहिए, तो आप लोग इसे इंफॉर्मेशनल रख सकते हैं, प्रोफेशनल रख सकते हैं। इसी के साथ साथ कॉन्फिडेंस से अगर कोई सर्च कर रहा है या देखना चाहता है तो वो, या फिर फ्रेंडली, तो मैं फ्रेंडली सेलेक्ट करूंगा। Then इसके बाद विच पर्सन is it, तो यहाँ पे फर्स्ट पर्सन को सेलेक्ट करिएगा। Then इसके बाद कौन से लैंग्वेज में आप लोगों को आर्टिकल लिखना है, तो देख सकते हैं यहाँ पे हिंदी का भी ऑप्शन है, तो आप लोग हिंदी के भी आप, आ, हिंदी के भी आर्टिकल जनरेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इंग्लिश करने वाला हूँ। अब इसके बाद एडवांस पे क्लिक करके टारगेट ऑडियंस आप लोगों को चुन लेना है। तो ऑनलाइन मार्केटिंग गाइज आप लोग जिस ऑडियंस को दिखाना चाहते हैं उसको आप लोग दिखा सकते हैं। फॉर योर एग्जाम्पल मैं स्मॉल बिजनेस ओनर्स को सेलेक्ट कर लेता हूं। Then इसके बाद कितने वर्ड्स का होना चाहिए हमारा आर्टिकल और कितनी हेडिंग्स होनी चाहिए, तो मैंने वन फोर हेडिंग और 500 टू 1000 वर्ड्स का आर्टिकल सेलेक्ट किया। Then इसके बाद अगर आप लोगों का कोई ब्रांड है तो उसके बारे में आप लोग बता सकते हैं जिसको ये इसमें अच्छे से इंटीग्रेट कर देगा। अब इसके बाद गाइस जो नेक्स्ट चीज है वो आप लोगों को बतानी है कि यहाँ पे कुछ रेफरेंसेस के थ्रू आप लोगों का आर्टिकल तैयार होगा। तो जो रेफरेंस आप लोगों को चाहिए उस रेफरेंस को आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, उसका लिंक भी यहाँ पे लाके पेस्ट करेंगे तो उसके थ्रू भी आप लोगों का आर्टिकल उसके जैसा होने लगेगा। तो गाइस इसमें एक अच्छी चीज यह है कि जो वेबसाइट्स इस मेन कीवर्ड्स पे रैंक हो रही हैं, अगर उनका रेफरेंस आप लोग इस एआई टूल को देते हैं तो आप लोगों का जो कंटेंट है वो बहुत तगड़ा निकल के आएगा। तो इसका आप लोगों को ध्यान रखना है। अब इसके बाद गाइस दो चीजें आप लोगों ने कर ली, पहली थी थीम, दूसरी थी सिलेक्ट रेफरेंस। अब जो तीसरी चीज है गाइस वो है मेन कीवर्ड, और ये गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसका आप लोगों को ध्यान रखना है। अब देख सकते हैं ये आप लोगों के लिए कुछ ऐसे कीवर्ड्स फाइंड आउट करके लेके आया है जो कि आप लोगों के टॉपिक से रिलेटेड हैं, और उनकी इंफॉर्मेशन भी शो कर रहा है कि उसका सर्च वॉल्यूम कितना है, उसका कीवर्ड डिफिकल्टी कितना है और उस पर ट्रेंड अभी कैसा चल रहा है। तो यहाँ पे आप लोगों को अपना एक मेन कीवर्ड सेलेक्ट कर लेना है, जैसे मैंने सेलेक्ट कर लिया ऑनलाइन मार्केटिंग, जिसका सर्च वॉल्यूम 74,000 है, कीवर्ड डिफिकल्टी 32 है और ट्रेंड भी डिसेंट सा है। तो मैंने अब इसको सेलेक्ट करके नेक्स्ट के बटन पे क्लिक किया और यहाँ पे आप लोगों को एक अट्रैक्टिव सा टाइटल भी चुनना होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितने सारे टाइटल है, तो जो आप लोगों को बेस्ट लगे वो टाइटल आप लोग चुनिएगा। Then इसके बाद नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। अब जैसे ही आप लोग नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करते हैं गाइस, तो आप लोग आ जाएंगे अपने नेक्स्ट पेज पे जो कि होगा सेकेंडरी कीवर्ड्स का।
तो यहाँ पे आप लोग अपने आर्टिकल में कुछ सेकेंडरी कीवर्ड्स भी एंटर कर सकते हैं ताकि आप लोगों को जो आर्टिकल का एसईओ हो वो बेस्ट रहे और इसकी जो रैंकिंग के चांसेस हो वो भी काफी ज्यादा बढ़ जाएं। तो यहाँ पे एसईओ के कीवर्ड्स हैं गाइज या सेकेंडरी कीवर्ड्स हैं, उनमें भी आप लोगों को ऑप्शंस मिल जाते हैं बहुत सारे। इसी के साथ साथ उनकी इंफॉर्मेशन होती है, जैसे search volume, keyword difficulty and trend. तो आप लोग search volume, keyword difficulty and trend को ध्यान में रखते हुए कीवर्ड्स को चुन सकते हैं। और आप लोगों को ये भी ध्यान रखना है कि आप लोगों का जो मेन टॉपिक है उसी से रिलेटेड आप लोग आर्टिकल सेलेक्ट करेंगे। तो ये सारी चीजें करने के बाद नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे। अब गाइस एक चीज जो कि आप लोगों को रैंकिंग में बहुत ज्यादा मदद करती है वो होती है एफएक्यूज, मतलब कि फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। तो अगर आप लोग ये करना चाहते हैं तो सिंपली जनरेट एफएक्यूज के बटन पे क्लिक करेंगे। Then इसके बाद अब आप लोग फाइनली जनरेट आर्टिकल के बटन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे कि आप लोगों का आर्टिकल गाइज यहाँ पे लाइव जनरेट होने लगेगा। तो गाइज यहाँ पे तो हमने वर्ड लेंथ 500 से लेके 1000 वर्ड्स की की थी, तो ये जो हमारा आर्टिकल है वो काफी जल्दी तैयार होने वाला है और मैं ये पूरा आप लोगों को लाइव दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं गाइस कितनी जल्दी हमारा आर्टिकल यहाँ पे पूरी तरीके से तैयार हो गया है, जिसमें इसने हमें एक इमेज भी दी है जो कि हाई क्वालिटी और हमारे, अ, वेबसाइट्स के टॉपिक से रिलेटेड इमेज है। तो ये भी बहुत अच्छी चीज है गाइस। इसी के साथ साथ इसने हमारा टाइटल लिख दिया, then इसके बाद एक पैराग्राफ लिखा और जो हमारे स-, सेकेंडरी कीवर्ड्स थे उनको भी इसने लिखा है। Then इसके साथ साथ कंक्लूजन के बाद यहाँ पे इसने एफएक्यूज वगैरह भी लिख दिए हैं और यहाँ पे एक रेफरेंस का लिंक दिया है। तो गाइज ये सारी चीजें एसईओ के अकॉर्डिंग बहुत तगड़ी हैं और ये जो रैंक होने के चांसेस हैं इस आर्टिकल के वो काफी ज्यादा बढ़ जाएंगे। बट मैं हमेशा आप लोगों को कहता हूं कि एआई पे आप लोगों को पूरा भरोसा नहीं करना है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो इसे आर्टिकल को जनरेट कर लेंगे। Then इसके बाद इसमें जो गाइज माइनर चेंजेस होंगे वो भी हमें करने होते हैं। तो हम क्या करेंगे, सिंपली सबसे पहले इसे कॉपी कर लेंगे और कॉपी करने के बाद अब हम चलते हैं इस वेबसाइट के डैशबोर्ड में या हमारे डैशबोर्ड में। और यहाँ पे आने के बाद गाइज आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को यहाँ पे सबसे पहले चेक करना है कि ये आर्टिकल जो है वो कितना परसेंट ह्यूमनाइज हम कर सकते हैं। तो इसके लिए आप लोगों को गाइज एक यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, जो ऑप्शन है जिसके थ्रू आप लोग किसी भी एआई कंटेंट को ह्यूमनाइज कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए आप लोगों को नीचे आना है और यहाँ पे बाईपास एआई डिटेक्शन का बटन है, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है और यहाँ पे इस आर्टिकल को पेस्ट कर देना है। और इसके बाद आप लोग क्या करेंगे गाइज, आप लोग चेक कर लेंगे कि कुछ और इसमें ऐड करना है कि नहीं। Then इसके बाद चेक फॉर एआई के बटन पे क्लिक करना है। Then इसके बाद कौन सा मोड सेलेक्ट करना है, तो हम लेटेस्ट रहने देंगे और अब ह्यूमनाइज के बटन पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही हम ह्यूमनाइज के बटन पे क्लिक करेंगे तो जो ये हमारा आर्टिकल है गाइज वो यहाँ पे ये बाईपास कर देगा और कोई भी एआई डिटेक्टर टूल इसे डिटेक्ट नहीं कर पाएगा और ये बहुत ही इजीली हम इसे यूज कर पाएंगे as a human made, 100% human made content के लिए।
तो देख सकते हैं गाइज ये अपना वर्क कर रहा है और गाइज विद इन अ मिनट आप लोगों के सामने यहाँ पे आर्टिकल बन के आ चुका है। अब इसमें आप लोगों को क्या करना है, हेडिंग वगैरह आप लोगों को दोबारा लिखनी पड़ेगी, तो थोड़ा चीजें आप लोगों को खुद भी करनी पड़ेगी। 100% आप लोगों को यहाँ पे आर्टिकल पे ही रिलाई नहीं करना है या 100% आप लोगों को अपने एआई टूल पे ही रिलाई नहीं करना है। आप लोगों को खुद भी कुछ चीजें सीखनी पड़ेंगी ताकि इन फ्यूचर आप लोग खुद भी कंटेंट जनरेट कर सकें। और गाइज ये सारी चीजें करने के बाद आप लोगों को फिर से अपने डैशबोर्ड में जाना है, तो मैं आप लोगों को अपने डैशबोर्ड में लेके आता हूं। अब गाइज जैसे ही आप लोग अपने डैशबोर्ड में आएंगे तो यहाँ पे एक आप लोगों को ऑप्शन मिलेगा आर्टिकल रीराइटर, देन इसके बाद ग्रामरली, और एक ऑप्शन मिलेगा एसईओ चेकर। तो हमने अपना आर्टिकल तो लिख दिया बट ये चेक नहीं किया कि इसका क्या एसईओ और इसमें क्या कमी है जिसको हम पूरा करके एसईओ स्कोर अपना बढ़ा सकते हैं। तो हमने आर्टिकल पूरा अपना यहाँ पे लिख दिया। अब हम क्या करेंगे गाइस, इस पेज में आएंगे और यहाँ पे अपना जो मेन कीवर्ड्स होंगे उसे हम एंटर कर देंगे। तो जो हमारे मेन कीवर्ड्स हैं गाइस वो है ऑनलाइन मार्केटिंग, तो मैंने ऑनलाइन मार्केटिंग यहाँ पे लिख दिया। देन इसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं, अगर आप लोगों को लगता नहीं है कि आप लोगों का मेन कीवर्ड सिर्फ एक कीवर्ड है तो आप लोग अपने पूरे टाइटल को यहाँ पे डाल सकते हैं। देन इसके बाद रिलेटेड कीवर्ड्स में आप लोग 2 या 3 कीवर्ड्स डाल सकते हैं, जिससे कि आप लोगों के वेबसाइट का कौन सा टॉपिक पे कौन सा आर्टिकल लिखा गया है उसको ये अच्छे से समझ पाए और आप लोगों की जो एसईओ रिपोर्ट है वो अच्छे से दे पाए। अब ये सारी चीजें आप लोगों को कर लेनी है। देन इसके बाद आप लोग क्या करेंगे, मेटा टैग आप लोगों को एंटर करना है तो कर सकते हैं, वरना एनालाइज के बटन पे क्लिक करेंगे। अब ये कह रहा है कि हमने अपना टाइटल नहीं लिखा है, जो कि सही है, अनटाइटल्ड आ रहा है। तो हम अपना टाइटल यहाँ से कॉपी करके पेस्ट करेंगे और इसके बाद अब हम चेक करते हैं एनालाइज के बटन पे क्लिक करके। तो देख सकते हैं गाइज हमारे, अ, इस टॉपिक के आर्टिकल का एनालाइज हो रहा है कि कितने परसेंट इसका एसईओ अच्छा है। तो देख सकते हैं 63% शो हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे हमने सिर्फ एक इमेज लगाई है, जबकि ये रिकमेंड करता है 2 से 5। टाइटल लेंथ हमारा अच्छा है, बट यहाँ पे ऑन पेज लिंक्स मतलब इंटरनल लिंकिंग हमने नहीं किया। तो गाइस कुछ इस तरीके से देख सकते हैं, इसने अपने द्वारा जनरेट किए गए आर्टिकल में भी कमी निकाल दी और उसको अगर हम ठीक करते हैं तब हमें अच्छा स्कोर मिल जाएगा। तो आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि आप लोगों को पूरी तरीके से किसी भी टूल पे, चाहे वो पेड हो या फ्री हो, चाहे वो पेड हो या फ्री हो, आप लोगों को रिलाई नहीं करना है। आप लोगों को अपने एंड से भी उस टूल के साथ साथ काम करना है। तो देख सकते हैं इसने बोला था हेडिंग वगैरह सही नहीं है। देन इसके बाद एक या एक या दो या दो से कम इमेजेस है तो हम इमेज की संख्या को बढ़ा सकते हैं, हेडिंग वगैरह ठीक कर सकते हैं, देन इसके बाद इंटरनल लिंकिंग कर सकते हैं। तो अगर ये सारी चीजें हम कर देते हैं, देन इसके बाद अगर हम अपना चेक करेंगे एसईओ स्कोर तो वो 100% आएगा। और तब अगर हम अपने कीवर्ड के थ्रू अपने आर्टिकल को अपलोड करते हैं अपने वेबसाइट पे तो गाइज हमें काफी अच्छा खासा वहां पे चीजें देखने के लिए मिल जाएंगी। तो कुछ इस तरीके से गाइज ये पूरी वेबसाइट काम करती है जिसका आप लोग यूज कर सकते हैं, जिसका नाम है ChatArt.
और ये chat art pro dot com इस वेबसाइट का फुल एड्रेस है, तो आप लोग जरूर एक बार इस वेबसाइट पे विजिट करिएगा। और ध्यान आप लोगों को ये रखना है गाइस कि जब भी आप लोग ऐसी वेबसाइट पे विजिट करें तो मैं फिर से कहता हूं कि आप लोगों को पूरी तरीके से इस वेबसाइट पे रिलाई नहीं करना है। आप लोगों को कुछ मेहनत अपनी तरीके से करनी है, कुछ मेहनत इनकी तरीके से करनी है, और दोनों को मिक्स करके आप लोगों को अपने वेबसाइट को देना है ताकि 100% आप लोग इस पे रिलाई ना हो और 100% आप लोग खुद पे भी रिलाई ना हो। मतलब दोनों की मेहनत से जब आप लोग आर्टिकल बनाएंगे तो वो बेस्ट बनेगा। Then इसके साथ साथ गाइज यहाँ पे प्लेगरिज्म डिटेक्शन भी आप लोग कर सकते हैं, आर्टिकल रीराइट कर सकते हैं, ग्रामरली का यूज कर सकते हैं, एसईओ चेकर मैंने बता ही दिया था, एआई एडिटर भी मैंने आप लोगों को बता दिया है। अब गाइज इसके बाद जो नेक्स्ट चीज है वो ये है कि आप लोग इस टूल का एक्सेस कैसे पा सकते हैं। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि वैसे तो ये टूल फ्री है, बट आप लोग अगर इसका पेड वर्जन यूज करना चाहते हैं तो उसमें मैं आप लोगों को काफी अच्छा खासा डिस्काउंट दिलवा सकता हूं। इसके लिए आप लोगों को करना क्या है, आप लोगों को अपग्रेड के बटन पे क्लिक करना है। इस वेबसाइट के होम पेज पे आके आप देखें तो यहाँ पे फ्री प्लान है जिसमें आप लोगों को 5 फ्री बेसिक GPT-4o mini और जेमिनी मॉडल्स मिल जाते हैं, जिसमें लिमिटेड आर्टिकल आप लोग जनरेट कर सकते हैं। बट अगर आप लोग लाइफ टाइम प्लान लेते हैं जो कि 99.99 सेंट्स का है, जिसमें आप लोगों को लाइफ टाइम के लिए पूरा ये प्लान मिल जाएगा। अगर आप लोग 1 ईयर प्लान लेते हैं तो 3.42 डॉलर्स पर मंथ आप लोगों को पड़ेगा, और 1 मंथ वाला प्लान लेते हैं तो अराउंड 11 डॉलर्स पड़ेगा। सो आप लोगों को कोई भी प्लान खरीदना है उसके नीचे बाय now का बटन है, उस पर आप लोगों को क्लिक करना है। Then इसके बाद पेमेंट मेथड सेलेक्ट कर लेना। देख सकते हैं कितने सारे पेमेंट्स मेथड है, जैसे credit card, PayPal, UPI, Google Pay, bank transfer, किसी के थ्रू भी आप लोग पेमेंट कर सकते हैं। और I have a coupon code है, इसमें आप लोगों को FT20 लिख के अप्लाई करना है। जैसे ही आप लोग FT20 लिख के अप्लाई करेंगे तो आप लोगों को गाइज यहाँ पे अराउंड 20% का ऑफ मिल जाएगा इंस्टेंटली, जिसका आप लोग यूज कर सकते हो। और अब आप लोगों को पे करना है 8.79 डॉलर्स, जिसमें आप लोगों को पूरे एक महीने के लिए ये टूल का एक्सेस मिल जाएगा। सो गाइस कुछ इस तरीके से आप लोग ये सारी चीजें कर सकते हैं। इसी के साथ साथ अगर मैं आप लोगों को बताऊं, ChatArt आप लोगों को एक और चीज प्रोवाइड करता है जो कि है कि एआई के थ्रू आप लोग कुछ भी जनरेट करवा सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं एआई चैट है ये। अब अगर मैं यहाँ पे इससे आके पूछूं कि what is YouTube, describe in 20 words, तो ये उन 20 वर्ड्स में ही यूट्यूब को डिस्क्राइब कर देगा, जो कि गाइस बहुत अच्छी चीज है, जो कि मिलता जुलता है चैट जीपीटी से। तो आप लोग उसका यूज कर रहे हैं, इससे अच्छा आप लोग इसका यूज करिए, बिल्कुल फ्री है। यहाँ पे आप लोग प्रॉम्प्ट वगैरह भी आप लोगों को रेडीमेड प्रॉम्प्ट वगैरह मिल जाते हैं जिसका आप लोग यूज कर सकते हैं एआई से अच्छे रिजल्ट्स लेने के लिए। Then इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग अपना मॉडल चुन सकते हैं, कौन सा मॉडल आप लोगों को यूज करना है। आप लोग GPT-4 का भी यूज कर सकते हैं बहुत ही इजीली। और अगर आप लोग गाइज यहाँ पे वेब सर्च को ऑन कर देते हैं, जैसा कि देख सकते हैं मैंने कर दिया, और अब यहाँ पे अगर आप लोग कुछ भी सर्च करते हैं तो वेब रिजल्ट्स भी यहाँ पे शो होंगे। जैसे मैंने टेकम लिख के सर्च किया तो देख सकते हैं इसने मेरे वेबसाइट का लिंक वगैरह यहाँ पे दे दिए, फेसबुक के लिंक दे दिए, और यहाँ पे स्टार्टिंग में इसने यहाँ पे लिखा भी है कि टेकम एक्चुअली है क्या। तो देख सकते हैं Tekam appears to be a website focused on blogging, particularly in the areas of technology, news, mobile reviews and educational content. तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके के इसने रिजल्ट्स हमारे सामने दे दिए। सो गाइज आई होप आपको लोगों को ओवरऑल ये वीडियो पसंद आई होगी, जिसकी मदद से आप लोग अपने AdSense account के लिए कंटेंट जनरेट कर सकते हैं। आप लोगों का अगर AdSense अप्रूव्ड है तो आप लोग कंटेंट अपना अच्छा अच्छा शेयर कर सकते हैं अपने यूजर्स के साथ, अपने रीडर्स के साथ। आप लोगों को अगर AdSense अप्रूव्ड नहीं है तो आप लोग adsense approval पा सकते हैं कंटेंट शेयर करके। सो गाइज आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा एंड ऐसे वीडियोस देखते रहने के लिए मेक श्योर करिएगा कि आप लोग चैनल सब्सक्राइब करेंगे। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अंटिल then.